मुलिएन के करदी भार मेक तरज़नोnię आज आपके एक बिशिंश गुरनक्षा के प्रश्नी पर बात कहनी है सामान्य रूप से मैं पररोष्नी पर काफि ब्याक्षान करता हूँ लेकिन आज आज आपके बीच में एक नए विशय गोलक्षा के प्रश्ण पर व्याक्षान करने के लिए आया हूँ गोलक्षा का प्रश्ण इतना महत्पोन है और गोलक्षा जरूरी क्यों है इन दो बातों पर मेरे व्याक्षान में काफी कुछ कहने की कोशिश करूगा और गोरक्षा के संबल में हम सब लोग अपने अपने जीवन में क्या कर सकते हैं एक तीसरी बात व्यास्थान में वो कहने की कोशिश करोगा आप सब जानते हैं कि हमारा देश अंगरेजों का एक लंबे समय तक गुलाम रहा सेकोव वर्षों तक अंगरेजों ने इस तेश को गुलाम बनाने के लिम्हें काकी त्यारियां anyways पिछमें कुछ वर्षों पे भारत देश की गुलामी और अंगरेजों ने भारत में क्या किया इसके बारे में हम लोग ने हमारे किस्ताश्थियों ने पचाहत हजार से जादा कुछ दतावेज इकत्수 किये लंडन की Libraries में से, इंडिया Office Library में से, British House of Commons की Library में ते ये दतावेज मिले हैं। उन दतावेजों के आधार पर आज का व्यास्ठिान होगा। गुरत्षा का प्रस्ण कूछ जरूरी है। 1813 के साल में अंग्रेजों की संसर हाउस आफ कॉमंस में एक बहस चली उसका शीर्शक्या था किस मुद्वे पर वो बहस चली उस बहस का मुद्वा था भारत को ईसाई कैसे बनाया चाई इस मुद्वे पर ब्रिटेन की संसर में 1813 के काल में एक बड़ी बहस चली 24 जून 1813 को वो बहस पूरी हुई और 24 जून 1813 को जब बहस पूरी हुई तो इस बहस में एक प्रस्ताव पारिश किया गया वो प्रस्ताव यही था कि भारत को ईसाई बनाना है उस बहस के जो दक्तावेज हैं उनको देखने से यह पता चलता है कि अंग्रेज और इस इंडिया कंपनी जो भारत में आये थे वो सिर्फ व्यातार करने के लिए नहीं आये थे और इस इंडिया कंपनी और अंग्रेजों को भारत में सिर्फ व्यातार करने में रुची नहीं थी वो भारत को ईसाई बनाने का एक बड़ा काम करने के लिए भी आये थे जो इनकी दरश्टी में बड़ा काम था इतिहास में हम लोगों को सिर्फ इतना ही पढ़ाया जाता है कि इस इंडिया कंपनी भारत में व्यातार करने के लिए आये थी लेकिन 1813 के वो दस्तावेज देखने के बाद पता चलता है कि इस इंडिया कंपनी भारत में व्यातार करने का बहाना लेकर आई थी मूल उद्देश उनका भारत को ईसाई बनाने का था तो भारत को ईसाई बनाने का जो प्रस्ताव पारित हुआ बिटेन की पार्लेमेंट के house of commons में तो उस प्रस्ताओं में कुछ नीटियां टहकी गई और उन नीटियों को अंग्रेजों की सरकार ने भारत में अपने पूरे समयना लागु किया वो नीटियां क्या थी उन लोगों की अंग्रेजों की जो सबसे पहली नीटी थी भारत के लिए वो ये कि अगर भारत को ईसाई बनाना है तो भारत में जो सम्रद्धी है भारत में जो संपन्मिता है भारत में जो सुख है भारत में जो पैसा है जो संपत्ती है इसका नाश करना पड़ेगा क्योंकि जब तक किसी समाज में गरीबी नहीं आएगी जब तक किसी समाज में बेरोजगारी पैदा नहीं होगी तब तक उस समाज को ईसाई नहीं बनाया जा सकता ये बात लंडन के पार्लिमेंट में बहुत तारे उस जमाने के MPs में कही तो भारत में विपन्नता लानी है, भारत को गरीब बनाना है, भारत में भुखमरी सा लानी है इसकी एक लीपी अंगरे जोने व्यवस्थित रूप से भारत में शुरू की और इस MPs के तहट उन्होंने जो सबसे पहला फैसला लिया, वो उनका फैसला ये था कि भारत में अगर गरीबी पैदा करनी है, भुखमरी पैदा करनी है, तो भारत की अर्थ व्यवस्था का नाश करना पड़ेगा, भारत की अर्थ व्यवस्था को बर्बाद करने के लिए, भारत की अर्थ व्यवस्था का नाश करने के लिए, अंग्रेजों की सरकार ने एक और किया कि भारती एक क्रशी पद्विती को भी बरबाद करना पड़ेगा तो भारत की क्रशी पद्विती जब तक बरबाद नहीं होगी तब तक भारत की अर्थ व्यवस्था बरबाद नहीं हो सकती क्योंकि भारत की अर्थ व्यवस्था काफी बड़े हिस्थे में खेती पर हिंदु रहा है तो जब अंग्रेजों की सरकार ने लंडन की पारलेमंट में फैसला कर लिया तो इसके बाद उन्हों ने नीतियां बनाना शुरू किया हुआ और उन नीतियों को हिंदुस्तान में लागू करने थी कि भारत के समाज का और भारत के अर्थ जवक्था का मूल केंड्र क्या है तो इस तर्वे की रिपोर्ट के आधार पर अंग्रेजों को पता चला कि भारतिय क्रशी का जो मूल केंड्र है वो गाय है और गाय के दिना भारतिय क्रशी हो नहीं सकती यह उन्होंने अपने पता चली कि भाऍटी है करशी के चेंडर में गाय आड़ावा भारती समाज और संस्कृति केंडर में भी गाय है कि जे कि वोगल Ranch डमा Image म्स्धे निशनुत में हजारों साल few उती रही है हमारे देष में आप जानते हैं जाता। कि गाय। में 33 क्रोर देवी देवताओं का निवास होता है। वह हमारी वहरी ऩंश्क्रतिक परमपरा से निकल कर आई है। गाय के शरीरण कोई भी हिस्ता ऐसा नहीं है जिसमें किसी देवतां का निवास नाही है। ये जो बातें आयी हैं, ये भारती वे संस्कृत्य और परंपरा के किसी जहरे हिस्स्के से निकल कर आई हैं और ये परंपरा 20- wen के पुरानी हैं ये कोंड बेहजार नहीं है प्रिध का सुकता के अस्क्रफ बहुत हजारों साल पुराना है यौरप और अमेरिका के अस्कित्त के बारे में हम कल्पना कर सकते हैं कि वो पाथ सो हजार साल पुराने देशों की संस्कृती वाले देश है लेकिन हमारे देश की संस्कृती और परंपरा तो हजारों साल पुरानी है तो इतनी लिए अंग्रेजों ने जब सर्वे करा लिया और अंग्रेजों की सरकार ने ये जानकारी हासिल कर ली कि भारतिय क्रशी के मूल में गाय है और भारतिय संस्कृती की जवस्पादी गाय के आसपास गूंती है तो उन्होंने एक पैसला किया कि भारतिय क्रशी को जमाने के कुछ राजाओं के बारे मैं द्रश्टांत देना शुरू किया, हाला कि उनको ऐसे द्रश्टांत नहीं मिले. मुन रूप से हिंदुस्तान में जितने राजा हुए, उन सबी राजाओं ने गाये को बचाने के लिए ही अपने जीवन की और अपने राज़िती सारी नीतियां बनाने की कोशिशों की, हिंदुस्तान में बहुत सारे ऐसे मुस्लिम राजा भी हुआ करते थे, जिन्होंने गोरक्षा के लिए नीतियां बनाई, और मुस्लिम राजाओं की जो विशेशता थी वो ये थी, कि बहुत सारे मुस्लिम राजा ये मानते थे, कि भारतिय अगर कोई दय्वस्थ्स की परंपराओं आन्गूप साथन होगा अगर भारतीय समाज की परंपराओं के विफरीग साथन होगा तो कोई दय्वस्थ्ट इस पेश चल नहीं सक्ती यह बात बहुत सारे मुस्लिम राजा जानते सी और उस बात का उन्ने अन्हों अपने राजी में लागु करने की कोशिक भी की थी। अंक्रेजुने बहुत को जा, लेकिन मुस्लीम समाज में और मुस्लीम ख़माज के राजाओं के बीश में गी उनको वे रख्षा लिए काम करने वाले बहत सारे मुस्लीम राजाओं के दृस्तांत मिले। और वैसे दुस्तान थिंदुस्तान के इतिहास में बड़े पड़े एक दो अपवाद ऐसे थे जिनको अंग्रेजों ने प्रचारित करना शुरू किया और उन अपवादों के आधार पर अंग्रेजों ने इंदुस्तान में गाय का कट्ल करवाना शुरू किया गाय का कतल करवाने के तीछे अंग्रेजों के मन में जो मूर लीती थी वो सबसे महतुपूर यही थी कि भारत की क्रशी का भारत की अर्थ विवस्था का नाश करना है और वो गाय का कतल करवा के फिर गाय के मास को अंग्रेजों की फौज को फिलाया जाने लगा बड़े पहमाने पर हिंदुस्तान में गाय का कतल अंग्रेजों ने शुरू करवाया और उस गाय के कतल का मास अंग्रेजों की सरकार और उस सरकार के अधिकारी अंग्रेजों की फाज, अंग्रेजी की फाज के स्पाहियों को दिया जाने लगा तो धीरे धीरे नतीजे क्या निकलने लगे कि गाय की संख्या कम होती चली गई गोवंच का नास शुरू हो गया बीज के बार में अंग्रेजों की सरकार को एक महतुपूर सच्चाई का पता चला और वो महतुपूर सच्चाई क्या थी अंग्रेजों की तरकार को पता चला कि गोवंच का अगर नाश करना है तो गाए का नाश करने से ज़्यादा जरूरी है नंडी का नाश किया जा बुल का नाश किया जा जो तार होता है उसका नाश किया जा और अंग्रेजों का एक अधिकारी था उस अधिकारी ने इस बात को अपनी एक रिपोर्ट में लिखा कि हम गाए का कतल करते रहें और गाए को मरवाते रहें तो गाए पैदा होती रहेगी उसके ज़्यादा अच्छा ये है कि गाए जिस तरीके से पैदा होती है उसके लिए जो सब्से महतुपूर है नंडी जिसको हम कहते हैं बुल यातान उसको मरवाना चाहिए अगर नंडी का कतल होगा अगर बुल नहीं रहेगा भारतिय समाज में तो गाए की पैदा इसमें कमी हो जाएगी ये बात जब अंग्रेजों को पता चल गई तो उन्होंने फिर गाए से जादा नंडी का कतल करवाना शुरू किया और एक विशेश द्रस्टी से इस देश में अंग्रेजों ने विशेश कतल कारखाने खोले जिनमें सिर्फ नंडीों का कतल हो सिर्फ बुल्स को काटा जा है सिर्फ पाणों को काटा जा और उन कतल कारखानों को चलाने के पीछे उनकी द्रस्टी बहुत इस्पश्टी कि अगर बुल नहीं रहेगा नंडी नहीं रहेगा तो गाए भी नहीं रहेगी तो इसके लिए बहुत बड़े पैमाने पे अंग्रे जोने हिंदुस्तान में बुल का कतले आम शुरू करवा दिया एक तरफ गाय का कतले आम, दूसरी तरफ बुल का कतले आम और इस तरह तीसरे हिस्थे में गोवंच का कतले आम भी हिंदुस्तान में बहुत बड़े पैमाने पे शुरू हो गया 1850 के आसपास हिंदुस्तान में गाय के कत्ल के प्रश्न को हिंदुस्तान के बहुत सारे धर्म गुरुवों ने उठाना शुरू किया और हिंदुस्तान में जिन लोगों ने गाय के प्रश्न को उठाना शुरू किया उनमें आरे समाजी लोग से उसमें सिख पंथ के बहुत सारे लोग से उसमें हिंदु धर्म की बहुत सारी दूतरे मजहबों के हिंदु धर्म के मानने वाले बहुत सारे जो संप्रबाइं हैं जो अलग अलग मत हैं इतके लोग भी थे और उन्होंने इस गाए के प्रष्ण को मुद्दा बनाया अंग्रेजों ने इस गाए के प्रष्ण को हिंदुस्टान की अस्मिता के साफ जोड़ कर ये भी कहना शुरू कर दिया कि गाय काती जाए बुल काता जाए तो हिंदुस्तान की अस्मिता भी खतम होती चली जाएगी क्योंकि ये अस्मिता के मूल केंडर में है तो फिर गाय का कतल 18 से 50 के बाद अंग्रेजों ने इसलिए शुरू कराया ताकि हिंदुस्तान की जनता को नीचा दिखाना पहले गाय और बुल का नंडी का कतल इसलिए करवाया गया कि हिंदुस्तान की अर्थ जवस्था को बरबाद करना है कर्शी को बरबाद करना है बीज्वे बार में अंग्रेजों ने इस लिए शुरू करवाया कि हिंदुस्तान की जनता को ठेख पहुचानी है उनकी भावनाओं को तोड़ना है तो भारती जंताकी भावनाओं को ठेप पहुचाने के लिए एक बड़े प्यमाने पर गतलकार खानों की शुरुआत की गए अग्रेजों के जमाने के दस्तावेज बताते हैं कि अग्रेजों की सरकार ने पूरे हिंदुस्तान में कुछ ऐसे साड़े 300 कतलकार खाने खुल वाए जिन्य गोवंज का नाश होता था अंग्रेजों के जमाने के कुछ दस्तावेज बताते हैं कि कितना गोवंज का नाश अंग्रेजों के जमाने में होता था कुछ लगवख 10 करोवंज का कतल अंग्रेजों के कराया उसके बारे में अंग्रेजों की पार्लिमेंट में और अंग्रेजों के अधिकारियों में जो चर्चाएं की हैं उसके दस्तावेज मेरे पास हैं और हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि उसके आधार पर एक पुस्तक बने बहुत जल्दी वो पुस्तक आपके बीच में आ जाएगी तो वो जो 10 करोड गोवंच का खत्ल कराया उसके बारे में अंग्रेजों की सरकार ये कह रही है कि अगर ये 10 करोड गोवंच का आज कतल हो जाएगा तो आने वाले जमानों में करोड गोवंच का नास इस तरह से हम आगे बढ़ा सकते हैं तो इस तरह से ये लीती आगे चलती रही और हिंदुस्तान के बहुत सारे धर्म और मजहबों के लोड गाय को बचाने के लिए आंदोलन भी करते रहे आप सब जानते हैं हिंदुस्तान में जो क्रांटी हुई थी उत क्रांटी की जो पहली चिंगारी लगी थी 1857 में बैरकपुर की सावनी में जब मंगल पांडे को फांसी की सजा हुई थी तो मूल प्रशन गाय का ही था उत गाय के मूल प्रश्न से हंदुस्तान की कुरांटी की शुरुआत होई थी, और बाद में वही मूल प्रश्न हंदुस्तान की आजादी का प्रश्न बन गया था, कि मंगल पांडे को फांसी की सजाच्यों हुई थी। मंगल पांडे एक आरी समाजी नौजवान था। स्वामी धयानंद के विशारों से बहुत ज़्यादा पेरे दिख था। तो आरी समाजी नौजवान होने के कारण वो अपने मन में उतना ही धर्म निस्था जितना हिंदुस्तान के दूसरे समाज दूसरे सामाने लोगों तक थे। बलती यह हुई कि मंगल पांडे ने अंग्रेजों की फौज में नौकरी कर ली। और अंग्रेजों की फौज में नौकरी करते हुए एक दिन मंगल पांडे की फटा चला कि जो कारण्यूस अंग्रेजों की सरकार देती है। उन कार्टीसों पर गाय की चर्वी लगी होती है और गाय की चर्वी लगाए हुए कार्टीसों को मुझे खोलना पड़ता था उसके बाद बंदूस में चला पड़ते थे तो मंगल पांडे को जिस दिल ने पता चला कि वो जो गाय की चर्वी लगाए हुए कार्टीसों को मुझे खोलता है और उसके बाद बंदूप में उसको लगाना पड़ता है तो उसने मन में फैसला किया कि गाय की चर्वी के कार्टीसों को मुझे इस्तेमाल करने से जाना अच्छा है कि मैं ऐसी नौकरी को छोड़ दूँ लेकिन उसके मन में एक प्रतिशोद भी पैदा हुआ कि जिन अंग्रेज आफिसरों ने उसको बिना बताए हुए सालों साल उसके मुझे गाय की चरबी के कार्टीज खुलवाए है उन अंग्रेज आफिसर्स को वो जिन्दा नहीं छोड़ेगा ऐसा भी उसने एक संकल पिया तो मंगल पांडे ने हिम्मत की और जिस अंग्रेज आफिसर के माध्यम से उसको कार्टीज दिये जाते थे जिन कार्टीजों पर गाय की चरबी लगाई जाती थी उन कार्टीजों को लेने से उसने इंकार कर दिया तो बाद में उसके उपर दबाओ पड़ा और उस दबाओ के तहट एक दिन उस मंगल पांडे ने अपने उस अंग्रेज पुलिस आफिसर की हत्या कर दी गोली मार कर जिस अंग्रेज आफिसर के माध्यम से उसको गाय की चरबी के कार्टीज दिये जाते थे जैसे ही मंगल पांडे ने उस अंग्रेज आफिसर की हत्या की और ये बात पूरे देश में प्रचारित होने में समय नहीं लगा कि गाय की चरदी के लगे हुए कार्थूसों को खोलने से मना करने पर मंगल पांडे को सजा दी जाने की बात से हुई तो इसलिए मंगल पांडे ने ये फैसला किया कि उस अंग्रेज पुलिस आफिसर को मार दिया जा तो जैसे ही अंग्रेज पुलिस आफिसर की हत्या हुई तारे देश में एक बगावत की लहर पैदा हो गए और उस बगावत की लहर में अंग्रेजों की सरकार को सबसे ज़्यादा नुक्सान हुआ गाउं गाउं गली गली में नौजवानों के करांतिकारियों के संगतन बनना शुरू हो गए गाओं गाओं गली गली में नौजवानों ने अंग्रेजी फोज और अंग्रेजी सरकार के खिलाफ बगावत शुरू कर दी गाओं गाओं गली गली में नौजवानों ने गाए के प्रश्ण को हल करने के लिए गोरत छुन कमीतिया बनाना शुरू कर दी बहुत कम लोग जानते हैं कि 1857 की क्रांती में गाय का प्रश्ण एक बहुत महतुपूर प्रश्ण हुआ करता था अगर वो गाय का प्रश्ण नहीं होता तो शायद 1857 की क्रांती के होने में भी मुश्किलें आती बोट रांती एक तरफचन पी रही दूसरी तरफ हिंदुस्तान में नौजवानों के संगछन पैदा होने लगे गाउं गाउं में गोरक्षण समीतियां बना दी गई 1870 तक आते आते हिंदुस्तान में कोई भी ऐसा गाउं नहीं था यहां पर गोरक्षण की समीतिना बनाई गई हो अंग्रेजों का एक खुपिया विवाग होता था अंग्रेजों का एक डिपार्टमेंट होता था जो सीक्रेट रिपोर्ट इकठी करता था उस department के माध्यम से अंग्रेजों ने एक तरवे कराने का काम शुरू किया और वो तरवे काफी समय तक चला इस station में तो अंग्रेजों के खुफिया विवाद में जो रिपोर्ट इकठी की जो रिपोर्टे उन्होंने बनाई वो रिपोर्ट बाद में 1893 के साल में लंदन बेजी गई और लंदन की सरकार और लंदन की पार्लिमेंट से उस रिपोर्ट पर जो चर्चाएं हुई उस रिपोर्ट क कि अगरे कई वाने तक हिंदृस्तान के गाओं गाओं में Align 70 क आते आते हिंन्दृफ्तान में कर इसमाने में साथ सऊने शामिला नहीं में 500 अर्फ में नाज्वां में और अंग्रेजों की खुफिया रिपोर्ट ये कह रही है कि गोरक्षण समीती में शामिल जो नौजवान है उनमें एक भी नौजवान ऐसा नहीं है जो गाय के प्रशन पर मरने के लिए तैयार ना हो तो एक बाजी में गाओं गाओं में गोरक्षण की समीतियां बन रही है बीबर बाजी में हिंदुस्तान में क्रांटी की बगावत और क्रांटी की लहर चल रही है ये दोना चीज़ें एक साथ इस सेश में चल रही है 1893 के साल सक आते आते ये गोरक्षा का आंदोलन बहुत प्रवल हुआ और गोरक्षा का आंदोलन इतना प्रवल हुआ कि अंग्रेजों की सरकार को लगने लगा कि अब सायद हिंदुस्तान छोड़ना पड़ेगा बारत के जाना पड़ेगा उसका नाम था लेंस डाउधें देजी अंग्रेजों की देज रहा है ब्रिटिफ पार्लिमेंट कו उछाषब के कि अब अंग्रेजों को बारत में राज्य करना बहुत मुश्किल हो जाएगा क्योंकि गाओं गाओं में गोरच्छा समीतियां बन चुकी है गाओं गाओं में इतना बड़ा आंदोलन खड़ा हो गया है कभी नी ये बगाओत दावानल का रूप ले सकती है और अंग्रेजों की सरकार साइद उसमें जलकर भस्म हो जाएगी ये एक अंग्रेज ऑफिसर लेंस बाउन लिख रहा है बिटिश पार्लेमेंट को बेजे गए कुछ रिपोर्स में तो बिटिश पार्लेमेंट में उस रिपोर्स पर चर्चा हो रही है और इस रिपोर्स पर चर्चा होते हुए उस जमाने की जो रानी है विक्तोरिया जिसका नाम है वो विक्तोरिया बिटिश पार्लेमेंट के जो MPs है उनको निर्देश ले रही है और वो निर्देश क्या हैं वो हमको समझने चाहिए तो आज के इस प्रश्ण का हम लोगों को स्वरूप भी समझने आएगा विक्टोरिया कह रहे हुए 1893 में लंडन के पार्लिमेंट के हाउस अफ कॉमंस में कि हिंदुस्तान में गाय का कत्ल तो जारी रहना ही चाहिए अंग्रेजों को आफी पर कह रहा है लेंस डाउन कि गाय का कत्ल करना मुश्किल है और वो रिपोर्ट बेज रहा है ब्रिटिस पार्लिमेंट को कि गाय का कत्ल अगर यहां करते चले गए हम लोग तो यहां राज्य करना मुश्किल हो जाएगा तो ब्रिटेन की महराणी विक्टोरिया कह रहे है पार्लिमेंट के अंदर अगारे सो प्रानवे के साल में कि गाय का कत्ल तो बहुत जरूरी है क्यों गाय का कत्ल करने से हिंदुस्तान की अस्मिता भारत की अस्मिता नश्क होती है और भारत के लोगों का अस्टित भी नश होता है फीडी सी बात है कि जो केंद्रबिंदी में हैं आपके देश में जाए अगर उसका कतल किया जाए तो आपकी भावनाओं को भी ठेश पहुंचती है आपकी भावना भी आहत होती है तो विट्टोरिया कह रही है कि यह तो बहुत जरूरी है और इसको और आगे बढ़ा जाना चाहिए तो कैसे आगे बढ़ा सकते हैं तो लेंस डाउन रिपोर्ट में लिख रहा है और वो कह रहा है एक महतुपूर बात जो मैं आज आप से कहने की कोशिश कर रहा हूं लेंस डाउन की रिपोर्ट बताती है जो ब्रिटिश पार्लिमेंट में गई है कि गाए को को बचाने के लिए हिंदु भी लड़ रहे हैं मुसल्मान मिला 1870 के साल से गाय को बचाने के आंदोलन में लगे हुए है राजिस्थान में आप जाईए राजिस्थान में मुसल्मानों की एक जाती है उसको कहते है राठ ये राठ जो जाती है मुसल्मानों की ये कित इलाके में रहती है ये राख जाती ही मुसल्मानों की राजिस्थान के बीका नेर के आसपास के इलाके में सबसे ज़्यादा पाई जाती है आज भी आप राख जाती है मुसल्मानों के बीच में चले जाएं oken है। इसलिए राख जाती से मुसलमान अठारइ सो सब्सक्र के साल में काने के आंदोलर में लड़ वहे हैं। और ऐसे ही आप सेले जाईए। राज़िस्तान में एक बीसरी मुसलमानों की और जाती है इसको कहते हैं मेफ जो मेफ जाती से मुसलमान है राजिस्थान और हर्यारा का एक लाका ही कहलाता है जिसका नाम है मेवाथ तो मेवाथ वो लाका है जिसमें मेव जाती से मुसल्मान रहते हैं तो मेव जाती से मुसल्मान भी गाए को बचाने के आंदोलन में 1870 के पाल से सामिल है राक जाती को मुसल्मान भी गाय को बचाने के आंदोलन में अठारे से सक्तर के पाल से सामिल है माने चाहे गाय को बचाना सिर्फ हिंदियों का काम नहीं गाय को बचाने के लिए मुसल्मान भी ललवाए और उस जमाने के बड़े बड़े मुसल्मानों के जो मौलिवी है वो सब कह रहे हैं कि गाय बचे दी तो हम बचेंगे माने उनकी आर्थिक जीविकाता सादन है कुछ मुसल्मान है जो गाय का दीव बेच कर अपनी जीविका चलाते है खुछ मुसल्माने जो गाय का जी देच कर अपनी जीन का चलाते हैं खुछ मुसल्माने जो गाय की मिठाईयां गाय के दूप से बनने वाली मिठाईयां देच कर अपनी जीन का चलाते हैं तो हिंडू भी लल रहे हैं गाय को बचाने के लिए मुसलमान भी लड़ रहे हैं गाय को बचाने के लिए इंदोस्तान की तमाम दीपरी जाती है लड़ रही है गाय को बचाने के लिए ये अंग्रेजों की रिपोर्ट में लेंस डाउन में लिखवाया और वो रिपोर्ट जब ब्रिटिश पार्लिमेंट में पहुंती तो राणी विक्टोरिया ने उस पर एक टिपणी की आज दिसंबर 1893 को विक्टोरिया ने एक चिथी लिखी लेंस डाउन को वो चिथी हम लोगों के पास है उसकी फोटोकॉपी हम लोगों के पास है House of Commons की लाइबरेरी में से वो चिप्थी हम लोगों को मिली है वो चिप्थी का पहला पहला गास क्या है Victoria लिख रही है कि हिंदुस्तान में गाए का कत्ल बंद नहीं होना चाहिए और हिंदुस्तान में गाए के कत्ल के बहाने हिंदु और मुसल्मानों के बीच में एक दरार पैदा करनी चाहिए अंग्रेजों की हमेशा से नीटी रही है बाटो और राज करो दिवाइड एंड रूल तो अंग्रेजों की वो जो नीटी है बाटो और राज करो की उस नीटी के दहँ के दहत विक्तोरिया सित्षी लिख रही है लेंस-डाउन को कि वो गाए का कतल करें अगर हिंदुयों को ये पता चलेगा कि मुसलमान का कतल कर रहे है तो हिंदु और मुसलमानों के बीच जब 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 Whoo हो जाएंगे तो अंग्रेजों की सरकार टिकेजी और उसको राज्य करने से कोई रोक नहीं सकता तो एक जमाने में 1870 से 1893 तक जो मुसल्मान हिंदुत्तान की गाय को बचाने के आंदोलन में लगे हुए है फिर अंग्रेजों की लीतियों के कारण मुसल्मानों को गाय का कतल करने के लिए प्रोप्साइब किया जाए ये रानी की चिट्थी है लेंस डाउन के लिए और वो चिट्थी हम लोगों के पास है सबीद है प्रमान है इसके आधार पर मैं ये पहरखा हूँ कि अंग्रेजों ने हिंडी और मुसल्मानों के बीच में धगरा कराने के लिए हिंडी और मुसल्मानों के बीच में धरार पैदा करने के लिए मुसल्मानों को गाय काचने के लिए प्रेविद किया और वो कैसे किया उसकी नीति भी जानिये लेंस्डाउन को जब रानी की चिट्टी मिली तो लेंस्डाउन ने एक मीती बनाई और मीती क्या बनाई लेंस्डाउन ने ये फैसला किया कि अंग्रेजों के चलाए गए जितने कतल कार खाने हैं उन कतल कार खानों में नौकरी सिर्फ मुसल्मानों को दी जाएगी ताकि पूरे हिंदुस्तान ने। इस बात का प्रचार किया जाए कि हर कतल कार खाने में देखिये गाय काटने का काम मुसल्मान कर रहे। जबर जस्ती मार कर पीट कर गाय का कतल करवाने के लिए तैयार किया पामाने रूप से कोई मुसल्मान उसके लिए तैयार नहीं था उस जमाने में जब मुसल्मान गाय का कतल करने के लिए तैयार नहीं थे तो अंग्रेजों की Сरकार में मुसल्मानों को मारना पीशना उनको धामकाना उनको तमतरे ही लालत देने का काम शुरू करवा दिया और दीरे दीरे उनकी इस पॉलिसी में उनकी इस मीपी में डिखावच आने लगी कि मुसल्मानों ने कतल कारखानों में जबर जस्ती अंग्रेजों के कहने पर मार पीप पर नौकरी करना शुरू किया तो अंग्रेजों ने सारे देश में ये परचार करना शुरू करवा दिया कि देखिए गाए हम नहीं काटते मुसल्मान काटते और सच्छा ये है कि राणी ने चिप्टी में लिखा था उस चिप्टी में उसमें ये लिखा था कि मुसलमान गाय कातें ये जरूर लेकिन वो हमारे लिए कातेंगे हमारी फौज के लिए कातेंगे अंग्रेजों को गाय का माज चाहिए अंग्रेजों को गाय का माज चाहिए तो मुसल्मान गाय का चाहिए हारे लिए और हिंदुस्तान के लजन्ता को दिखाई देगा कि गाय कट रही है मुसल्मानों के द्वारा पीछे जो मूल रखती है गाय को कटवाने वाला जो मूल अंग्रेज हैं गाय को कटवाने वाले उनका चहरा लोगों को दिखाई नहीं दएगा और ये नीती पूरे हिंदुस्तान में अंग्रेजों ने लागू की इस नीती की सफलता हुई कफलता चाहुई कि हिंदुस्तान ने जगे जगे हिंदु मुसल्मानों के दंगे शुरू हो गए अंग्रेजों को बचा दिया गया अंग्रेजों ने अपने आपको बचा लिया और हिंदू मसल्मानों के दीच में उन्होंने बेच पदा कर दिया गाय का कतल करवाते और इस तरह से हिंदुस्तान में अंग्रेजों की बनाई गई वो नीती चालू होती गई आदादी मिनने के शुरू के दोर में क्या हुआ इस पूरे आंदोलन के केंडर में गाय हुआ करती है स्वामी बायाननसरफवधी के पूरे केंडरा में गाय हुआ करती है इंदुस्तान में महात्मा गांदी ने ये इस बात को की बार कहा गांदी जी ने जब अफना आंदोलन के शुरू त evalu क्यार महात्मा गांदी ने ये पोल चक्छा ये गांदी जी ने कई बार का है कि स्वराज जिसे जादों महत्वपूर है गोरक्षा और मेरे लिए गाय का कतल ऐसा ही है जैसे किसी जक्ती का कतल किया जा रहा है ये गांदी जी ने कई बार का है के लिए गाया का प्रश्न बहुत procedure प्रश्न ता एक ही परंपरा थी कि जो हंदुस्तान में 1870 में क्रांती हुई थी बगावतु इस 1857 में और 1770 के बीच में जो आंदोलंग चले थे वो गाय के प्रश्ण को लेखकर महतुपूर आंदोलंग चले थे तो आगे भी इस देश में ये महतुपूर काम होता रहेगा बीच में आज सब्सक्राइब लगी 1940 के साल से 1940 के एक साल पहले एक बहुत महतुपूर घटना हुई जिसका जिक्र मैं करना चाहता हूं लाहर एक शहर है पहले इंदुस्तान का हिस्ता था अभी पाकिस्तान में है बटवारे के बार लाहर शहर में अंग्रे जो ने एक कतल कारखाना खोला 1949 के साल में और वो कतल कारखाना यंत्री क्रत था मैकेनाईज था और बड़े पहमाने पर उसमें गवर नंदी का कतल हो सकता था ये अंग्रे जो ने फैसला किया था तो 1949 में जो लाहर में कतल कारखाना खोला गया उसके लिए सबसे जबरजस्त आंदोलन किया पंडित जवा पंड्रीत चाहला नने 1949 के उसकतल कारखाने को बंद कराने के लिए अंग्रे पाफल भी हुआ उनरीत से इक भाषन का धिक्र और उस पूरे भाषन का नहीं उसकी एक लाइन का धिक्राप के दीच में कर रहा हूं पंडित मेरू कहा करते थे कि जब मैं जानवरों का कतल होते हुए देखता हूँ तो अंदर से मेरी आत्मा कीशकार करती और उनका ये कहना था और उनका ये मानना था कि अगर वो आज़ाद हिंदुस्तान में किसी महतुपूर पद पर पहुँचे तो वो एक ऐसा कानून बना देंगे जिसने हिंदुस्तान में गाय का कतल बंद हो जाएगा गोवंच का कतल बंद हो जाएगा ये पंडित मेरू के भाषण है और ऐसा ही एक भाषण हिंदुस्तान के पहले राश्रपती डाक्टर राजन परसाद का है राजन प्रसाद कह रहे हैं कि मुझे मासाहार बिलकुल पसंद नहीं और मैं चाहता हूँ कि हिंदुस्तान में अधिक से अधिक लोग शाकाहारी हो तो इसके लिए जरूरी है कि हिंदुस्तान में ये मासाहार का चलन बंद किया जाए तो मासाहर का चलन बंद करने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है कि मास उत्पादम के जो केंदर चल रहे हैं इनको बंद किया जा तो पंडित राजन प्रसाद में भी आजादी के पहले इस तरह का एक संकल्प लिया कि मैं कभी हिंदुस्तान में आजादी के बाद अगर किसी महतुपूर पद पर आया तो गाय का उत्पादम गाय का मास जहां उत्पादित होता है गोवंच का जहां कतल होता है हिंदुस्तान के जानवरों का जहां कतल होता है ये सारे उत्पादम केंद्र बंद करवा देंगे और उसके लिए हम केंद्री इस तर पर कानून बनवाएंगे ऐसी भावना थी हिंदुस्तान में आजादी आने के पहले के नेताओं की चांस की बात कि ये दोनों व्यक्ति हिंदुस्तान के सबसे उचे शिखर पर बैठे पंडि जवारला नहरू हिंदुस्तान के पहले प्रधान मंत्री बने और डॉक्टर राजेद प्रसाद हिंदुस्तान के पहले राश्रपती बने तो हिंदुस्तान का प्रधान मंत्री और राश्रपती बनने के पहले दोनों नेता ये मानते थे कि गाए का कतल नहीं होना चाहिए गोवंच की रख्षा होनी चाहिए और मास उत्पादन के ये जो केंडर चल रहे हैं पूरे देश में इनको बंद करा देना चाहिए दोनों नेताओं की ये मानता थी कि मास उत्पादन के इन केंडरों को बंद कराने के लिए अगर जरूरत पड़े तो हम केंडरी इस तर पर कानून बनाएंगे तो दोनों लोग जब पहले प्रदान मंत्री और राश्रपती बन गए मुझे सब्से बड़ा दुर्भागी यही है कि अपने पूरे साशन काल में पंडित जवारलाल नहरू और डॉक्टर राजेन प्रसाद गोवन्ष की रख्षा करने वाला कानून ही नहीं बना पाए बाकी बहुत सारे कानून उन्होंने बनाए और 1955 के साल में पंडित महरू ने पारलेमेंट पे एक भाषन दिया है उस भाषन की फोटोकॉपी भी हमारे पास वो भाषन पंडित महरू दे रहे हैं पारलेमेंट के अंदर तो हुआ क्या है एक तांसद में गोवन्ष की हत्या को रोकने के लिए एक विदेयक पारलेमेंट में लाया तो गोवन्ष की हत्या रोकी जानी चाहिए इसके लिए एक विदेयक आया तंसद में उस विदेयक पर बहस हो रही है तो बहस करते हैं पंडित नहरू कह रहे हैं कि इस विद्यक को तच्काल रद किया जाना चाहिए माने गोवन्स का कतल चालू रहना चाहिए आदादी के पहले एक बात कह रहे हैं और आदादी मिलने के बाद जब वो प्रदान मंत्री बन गए हैं तो पार्लिमेंट के अंदर उसकी ठीक दूसरी बात कह रहे हैं दोस्तो आज ये जो हिंदुस्तान के नेता हैं सब्ता मिलने के पहले एक बात कहते हैं और सब्ता मिलने के बात दूसरी बात कहते हैं ये परंपरा हिंदुस्तान में आजादी के साल से ही पड़ी हुई, ये कोई आज की परंपरा नहीं है, इसलिए आज के नेताओं को देखकर मत रोईए, उस जमाने के जो सबसे बड़े नेता माने जाने वाले लोग, सब्ता मिलने के पहले गाय का कतल का विरोद करते हैं, और हिंदुस्तान में गाय के कतल को रोकने के लिए एक केंद्रिय कानून बनाने की बात उन्होंने कही थी आजादी के पहले, और आजादी के साल में वहीं नहीं हो पाया, और आज तक हम सब का आपका दुर्भाग यह है, आजादी मिले हुए 50 साल हो गए हैं, लेकिन केंद्र यह इस तर पर आज तक ऐसा कोई कानून नहीं बन पाया, जिससे इस देश में पशुओं के कतल को रोका जा सके, आजादी के पहले जिस तरह से देश चलता था, आजादी के बाद वैसे ही देश चल रहा, गुर्भाग जिसे ज्यादा हालत आज खराब है, आंक्रें यह बत जब आजादी नहीं मिले थी, तो सारह 300 कतल कार खाने से, अब आजादी मिलने के बाद 60,000 कतल कार खाने हैं, और उनमें से एक-एक कतल कार खाना कितना जबर्जस्त है, कि एक-एक कतल कार खाने ऐसे हैं इस देश में जिनमें 10,000 पशुओं रोज काटे जाते हैं, यहीं बं जिनमें एक दिन में कम से कम दसफाजार पशू काज दिये जाते हैं। आप जबा कलपना करिये कि जितनी देर में आपका चौवीस घंटा भीटता है। मानें आप रात को सोते हैं और अगले दिन रात सोने की तैयारी करते हैं। उतनी देर में 10,000 जानवरों की बली ले ली जाती है, एक कतलकार खाने में, और छोटे बड़े कुल 36,000 कतलकार खाने में, क्या हालत है इस देश की, अंग्रेजों के जमाने के आंकड़े बताते हैं, मैंने आप से कहा, कि लगवत 30 साल के अंदर अंग्रेजों ने हिंदुस्त में लगवग 48 क्रोर गोवंच का नाज किया जा चुका है, 48 क्रोर, अंग्रेजों ने 3 साल में करवाया लगवग 10 क्रोर, और हमारी सरकारमें 50 साल में करवा दिया, 48 क्रोर गोवंच का नाज क्रोर, नन्दी, बच्ठ़े, बच्hiा, यह संकाचे जा चुके हैं, जितने सा आपने आजादी के 50 साल पूरे किये और आप जरा कलपना करिए कि अगर यह अर्टालीस करोर या पचास करोर गोवंच के जानवरों को बचा लिया जाता तो हिंदुस्तान में आज संपत्ती और संपत्ता संपता कितनी होती पैसा कितना होता क्योंकि आपको मालूम नहीं है ए एक गाए घर के दिरौजे पर अगर बंदी है और वो साल बर दूट दे या ना दे बिना दूट की गाए भी अगर आपके दिरौजे पर बंदी हुई है तो एक साल के अंदर वो गाए 25,000 रुपए का फरिटिलाइजर पैदा करती है घाज पैदा करती है जिसको आप गोव हो गया है तो आप सोचिए कितने अबज रुपए के खाद का नुक्तान किया है हमने पिछले 50 साल और आप सब जानते हैं हम भी जानते हैं कि गाय का गोबर अगर खेत में ना पड़े तो गेहूं नहीं हो सकता गाय का गोवर अगर खेत में नहीं पड़े तो चना नहीं हो सकता मटर नहीं हो सकती और यहू चना मटर अगर नहीं हो सकता तो हमारा पेट नहीं बर सकता तो जिस गाय से हमको इतनी महतुपू और बेस्कीम्ती चीज मिल रही है उतका हमने नुक्सान किया है अब जो रुपए के खाट का नुक्सान हुआ है पिछले 50 साल में और आप मान लीजिए एक साल में अगर एक गाये 10-15,000 रुपए का दूद देती हो तो ये जो 48 करोर गोवंच का नाश हुआ है पिछले 50 साल में ये कितने करोर रुपए के दूद का नाश कर दिया है हमारी सरकार दे और आपको मालूम नहीं है कि गाये का गोवर और गाये का दूद उससे भी ज़्यादा महतुपूर है गाये का मूत्र और आपको जानकर ये खुशी होगी और आश्यर भी होगा कि गाए के मूत्र से 108 तरह की दवाएं बनती है और हमारे देश के आयर वेब के जो बड़े गरंथ है चरक सहिता, सुछृत, हरिप सहिता इन सभी आयर वेब के गरंथों में गाए का मूत्र बहुत विशेश किसम की दवा माना जाता दुनिया में एक बीमारी है उसका नाम है डाइबिटीज और ये डाइबिटीज नाम की बीमारी का कोई इलाज नहीं है होमियो पैथी में कोई इलाज नहीं है ऐलो पैथी में और कोई इलाज नहीं है दुनिया की किसी पैथी में डाइबिटीज को कंट्रोल तो किया जा सकता लेकिन उसका इलाज करना बहुत मुश्किल है एलोपैसी वाले तो कभी ये गारंटी दे नहीं सकते कि वो डाइबिटीज जैसी बीमारी को ठीक कर सकते हैं डाइबिटीज को वो कंट्रोल कर सकते हैं लेकिन ठीक नहीं कर सकते वो diabetes जैसी बीमारी गाई के मूत्र से हमेशा हमेशा के लिए खतम हो जाती है तो गाई का दूद गाई का गोबर गाई का मूत्र ये सब बहुत जरूरी चीज़ें हैं और अगर 48 करोर गोवंज के पशुओं का नाथ हुआ है पिछले 50 साल में तो आप अंदादा करिए कितने लाख करोर रुपए का हमने बरबादी की है इस देश में पिछले 50 साल और आज भी आपको मैं एक जानकारी दूँ हिंदुस्तान में इस तमें भेंकर समस्क्राइब में समस्क्राइब की और रुपए क्तरूल की और बरत्फ सरकार के आइल-पूल-अकायूंत का डेश्सित बड़ता ही चला जाता है कभी पूरा ही नहीं होता है वह आईल-पूल–काउंट के 주िसिट में यह पेट्रोल क involving हस्शे में का बाहर से आयाथ करना प靠ा है और जैसे आप के रुपए की कीमत गरती चली जाती है वह से जाने वाहर से आने Вас पेट्रोल और डीजल का दाम बलसा चला जाता क्योंकि आपका रुपिया गिरेगा तो बाहर से आने वाली चीजों का आयात महंगा होता चला जाएगा तो आपके देश में रुपिया गिरता चला गया है 1947 के साल से आज 1997-1998 के साल तक आपके रुपए में सेकड़ों टका की गिरावट आई है पिछले साथ वर्षों में हमारे रुपए में 120 टका की गिरावट आई है 1991 के साल में हमारे देश में एक डॉलर में 18 रुपिया होता था आज एक डॉलर में 40, 41, 42 रुपए के आसपास का भाव है 120 पर्सेंट की है जो गिरावट आई है रुपए में इसके कारण क्या हुआ है आपके देश में आने वाला डीजल और पेटरोल 120 ठका महंगा हो गया तो जैसे जैसे डीजल और पेटरोल महंगा होता जा रहा है वैसे ही वैसे इस देश में आईल पूल एकाउंट का डेफिसिट भी बढ़ता चला जा रहा है तो भारत सरकार क्या करती है भारत सरकार आईल पूल एकाउंट के डेफिसिट को पूरा करने के लिए आप जैसे लोगों के ऊपर सरचार्ज लगा देती है और पेटल और डीजल का डाम बढ़ा देती है एक बार बेंगलोर में एक बड़ा भारी कॉन्फरेंस हुआ था उसमें सरकारी अधिकारी शामिल थे उसमें देश के बड़े बड़े अर्थशास्त्री शामिल थे उसमें हमारे देश के बड़े सामाजिक शास्त्री भी था मिलते मैं भी गल्टी से उसमें चला गया था गल्टी से इसलिए कहता हूं कि मेरे जैसे लोगों को वहां नहीं जाना चाहिए क्योंकि वो जिस खोपड़ी से काम करते हैं हमारा दिमागी उससे बिलकुल अलग चलता लेकिन दुर्बागी की रात में वहां पहुच गया मुझे भी उसका इन्विटेशन था तो वहां बातें चल रही थी और भारत सरकार का एक अधिकारी चिंता व्यक्त कर रहा था कि कैसे हम ये ओयल पूल अकाउंट का डेफिसिक पूरा करें तो तमाम लोगों ने अपने अपने सुझाओ दिये सब लोगों के सुझाओ उसने सुन लिये पिर उसने का राजी बाई आपका क्या सुझाओ है कि ये भारत सरकार औाइल पूल एकाउंट का डेफिसिक कैसे खतम करें आपका क्या सुजाओ है तो मैंने का कि मैं मेरा सुजाओ देने से पहले आपसे दो सवाल पूछना चाहता हूं पहले मुझे मेरे दो सवालों का जवाब दीजे तो मैं मेरा सुजाव देने को तैयार हूँ तोनर का आप सवाल पूछिए तो उस अधिकारी से मैंने पूछा कि आप मुझे ये बताइए कि हिंदुस्तान में एक गाउं से दूसरे गाउं जो सामान जाता है हमारे देश में जो गुड्स का ट्रांस्पोर्टेशन होता जो माल एक जगे से दूसरी जगे जाता है इस माल को एक जगे से दूसरी जगे पहुचाने में कितना हिस्सा है जो बैल गाडियों से होता है और कितना हिस्सा है जो मोटर कार और रेल से और हवाई जाहते होता इसको तकली की भाषा में अगर मैं कहूं तो मैंने सवाल ऐसे पूछा था कि हिंदुस्तान में goods के transportation में organized sector का कितना हिस्सा है और unorganized sector का कितना हिस्सा है तो उस अधिकारी ने जवाब दिया कि राजी भाई आज भी हिंदुस्तान में जो एक माल दूसरे गाउं में पहुचता है माल का transportation होता है उसमें से साथ टका माल बैल गाडियों के द्वारा एक जगह से दूसरी जगह पहुचाया जाता है साथ तका 60% माने हिंदुस्तान में जो total transportation of goods है उसमें 60% हमारे देश के पशुओं की ताकत से एक गाउं से दूसरे गाउं पहुचता है सिर्फ 40% transportation है गुड्स का जो रेल गाली के द्वारा होता है हवाई जहाद के द्वारा होता है ट्रकों के द्वारा होता है लौरी इसके द्वारा होता है सिर्फ 40 तका तो मैंने उससे एक दूसरा सवाल किया कि अगर आप ये हिसाब बताते हैं कि 60% transportation goods का आज भी हिंदुस्तान में अन और्गनाइस सेक्टर में है माने पशुधन की शक्ती से एक गाउं से दूसरे गाउं जाता है और 40 तका ही हिंदुस्तान में और्गनाइस सेक्टर में जात अगर ये सारा का सारा माल हम हवाई जहाज से ले जाएं सारा का सारा माल हम रेल से ले जाएं सारा का सारा माल हम ट्रक से ले जाएं सारा का सारा माल हम मोटर गारी से ले जाएं तो क्या होगा तब उसने का कि राजीब भाई हिंदुस्तान में पेट्रोलियम और डीजल का ख करें तो आप कहते हो कि 77,000 करोल का डीजल और पेट्रोल हमको खर्च करना पड़ेगा हर साल में तो मैंने का आप हिंदुस्तान की सरकार का हर साल के बजट में कम से कम 14-15,000 करोल रुपए बच जाएगा तो मैंने का अगर 14-15,000 करोल रुपए बचेगा तो आप बताएए और पूल एकाउंट का डेफिसिट कितना है तो इसने दात निकालते हुए कहा कि कुल 14,000 करोल का है मैंने का डेफिसिट पूरा हो जाता है अगर आप हिंदुस्तान के पशुधन का इस्तेमाल करते हुए पूरे माल को एक गाउं से दूसरी जगए बेजाने की बेवस्ता कर दें तो आपके देश में ऑईल पूल एकाउंट का डेफिसिट ही नहीं रहने वाला तो बात उसके समझ में आ गई तो उसने एक दूसरा प्रश्म किया मुझे किराजी बाई आप फिर मुझको ये बताईए कि अगर बेल गाडियों से ये माल एक गाउं से दूसरे गाउं जाएगा तो महीनों में एक जगए से दूसरी जगए पहुंचेगा मैंने गाँ उसका भी सुझाओ है मेरे पाद आप हिंदुस्तान की बेल गाडियों के पईये में बियरिंग लगा दिया जाए तो क्या होगा वही बेल जो सो कुंटल माल ले जा सकता है एक कुंटल, दो कुंटल, पचास कुंटल जितना माल ले जा सकता है अगर बेलगाडी के पईये में वीरिंग लगा हुआ है तो वही बहल उस ते दो गुना ज़ादा माल ले जाएगा और सिर्फ दो गुना ज़ादा माल ही नहीं ले जाएगा बल्कि त्ऐजी के साथ वो माल एक गाउं से दूसरे गाउं में पहुंच जाएगा तो आपके समय की समस्या का भी समाधान हो जाएगा तो मैंने कहा कि बस दो छोटे से काम करिए पहला काम कि हिंदुस्तान की जो पशू धन है हिंदुस्तान के पशूओं की जो शक्ति है इसका बचाओ करिये ताकि ये माल को एक गाओं से दूसरे गाओं में ले जाने के काम में आए और दूसरा काम बैल गाडी के पईए में बाल बीरिंग लगा दीजिए तो उसने एक तीसरा सवाल मुझे का राजी भाई ये करेगा कौन? मैंने का आप करेंगे और कुन करेगा अधिकारी आप है मैं थोड़ी तो कहें लगे आपकी बात समझ में आती है लेकिन कोई इसको करने के लिए इसलिए तैयार नहीं होगा कि बैल गारी के फईये में अगर वियरिंग लगाना चालू करना हिंदुस्तान के लेग जाने तो अ अमरीका भागने को तैयार बैठे हैं परेशानी तो यह है मैंने हिंदुस्तान की सरकार की सबसे बड़ी समस्या और पूल एकाउंट का डेफिसिट खतम करने में हिंदुस्तान के गोवंच का सबसे बड़ा इस्तेमाल हो सकता है यह बात मैं आपको कहना चाहता हूं और अगर गोवंच का आज हम देखें तो अठारे 20 करोर के आसपास होगा लेकिन यह जो अठारे 20 करोर का गोवंच का पशूधन है यह पशूधन हिंदुस्तान में 14,000 करोर रुपय की बचत करता है हर साल में आप सोचिए कितनी बड़ी बचत है 14,000 करोर कोई छोटी मोटी रकम नहीं होती वो 14,000 करोर की रकम बचाई जाती है हिंदुस्तान के गोवंच के पशूधन के द्वारा और हिंदुस्तान के दूत्रे पशूधन के द्वारा इसलिए गोवंच का नास नहीं होना चाहिए इसलिए भी नास नहीं होना चाहिए गोवंज का कि हिंद 250 वाρε का रॉपे का फर्टिलाइजर पैदा कर सकती है और हम वेदेशों केमिकल फर्टिलाइजर इंपोर्ट करने की जमारत नहीं आप सब जानते हैं ये जो कैंमिकल फर्टिलाइजर रहता है ये बाहर के देशों से लाना पड़ता है और बाहर के देशों से लाया हुआ केमिकल फर्टलाइजर आपके शरीर में जहर गोल रहा है आप गेहूं नहीं खा रहे हैं गेहूं के साथ जहर खा रहे हैं आप चना और चावल नहीं का रहे हैं, चना और चावल के साथ जहर का रहे हैं। क्योंकि उनमें विदेशी फर्टिलाइजर लगता है, केमिकल फर्टिलाइजर लगता है, और यह जो chemical fertilizer लगता है हमारी खेती में इसकी वज़े से पानी ज़्यादा लगता है खेती में अगर गाय के गोबर से हम खेती करें तो हमारे देश का पांच गुना पानी बच सकता है वही खेती हो रही है chemical fertilizer ते तो पांच गुना ज़्यादा पानी बरबाद हो रहा है देश का और आप सब जानते हैं पानी लीशवर की देन है कोई सरकार पानी पैदा कर नहीं सकती दुनिया में अर्बों रुपए जिन सरकारों के पास है वो भी पानी पैदा नहीं कर सकते ये बगवान का दिया हुआ है, इश्वर का दिया हुआ है, और जमीन के नीचे ये पानी है, वो आपके बैंक बैलेंस की तरह से है, हम बेवकूफी में क्या कर रहे हैं, बैंक बैलेंस में से पैसा निकालते चले जा रहे हैं, निकालते चले जा रहे हैं, उसको वापस जालने एक छोटा सा सुजाओ है कि हम सब लोग जादा से जादा गाय का दूद पीना शुरू कर दे हिंदुस्तान में जो लोग चाए काफी और पेप्सी कोला कोका कोला पीते है अगर ये चाए काफी पेप्सी कोला और कोका कोला पीना बंद कर दिया जाए और उतने पैसे का गाय का दूद पिया जाए तो लगबग सारे साथ आथ हजार करोर रुपए का गाय का दूद और बिकेगा और इतने दूद को बेचने के लिए कम से कम डेर दो करोर और जादा गाय पालनी पड़ेगी और देड़ दो करोड जो गाय पाली जाएगी इस देश में वो देड़ दो करोड गाय 10% की ब्रद्धी दर से अगर बढ़ना शुरू करेगी गोवंच में ब्रद्धी होगी हर साल में तो हिंदुस्तान में आने वाले 15-20 सालों में करोडों गोवंच को हम बचा सकेंगे इसलिए गाय की रक्षा गो रक्षा करना बहुत जरूरी है और चलते चलते आखरी बात कि इसलिए भी गो रक्षा बहुत जरूरी है कि ये गाय जो है भारतिय संस्कृती का प्राण है और इसमें 33 करोर देवी देवताओं का निवास है तो हम सब एक छोटा सा काम जरूर कर सकते हैं कि अपने घर में संकल्प करें कि जितने जादा से जादा गाय का दूद पियें गाय का धी खाएं गाय के दूद को बिकवाएं गाय के दूद से बने हुए पामानों की बिक्री करवाएं उतना ही जादा से जादा हमारे देश म ये गोवंच की ब्रदी होती चली जाएगी इतना ही मुझे आपसे कहना था बहुत बहुत आभार बहुत बहुत बन्निवाद दोस्तो सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिर लाइक कमेंट और शेयर करें और हाँ हमारा एंडरोइड एप डाउनलोड करना ना भूले